Hi guys, welcome back to my YouTube channel, this side Priya Singh. So आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ Share करने वाली हूँ a healthy day in my life. तो मैंने कौन कौन से ऐसे हेल्दी हैबिट्स, हेल्दी lifestyle और हेल्दी फूड खाना शुरू कर दिया है जिसकी वजह से ऑल ओवर मेरा माइंड, मेरा मूड एंड साथ ही साथ मेरी हेल्थ एकदम हेल्दी रहती है। सो, मैं मॉर्निंग में अराउंड एट ओ क्लॉक तक तो पक्का उठ ही जाती हूँ। I know ये थोड़ा सा लेट है बट विंटर सीज़न चल रहा है एंड इस टाइम पे थोड़ी बहुत लेजीनेस आती ही आती है। सो, मैं मेक श्योर करती हूँ कि एट ओ क्लॉक तो उठते ही आ, मैं अपने बेड को बनाने के तुरंत बाद मैं अपने बालकनी में जाके थोड़ी सी फ्रेश एयर लेती हूँ, बिकॉज़ इससे ना मेरा मूड थोड़ा सा फ्रेशन अप हो जाता है। जो भी मुझे थोड़ी बहुत नींद आ भी रही होती है ना तो वो भी ना एकदम से अच्छे से खुल जाती है। एंड ये एक बहुत ही अच्छा वे होता है जिसकी हेल्प से आप अपनी बॉडी को वार्म अप देख सकते हो for the whole the day. So मैं यहाँ पर फ्रेश एयर लेती हूँ एंड इस टाइम पे धूप भी निकल जाती है, तो धूप बहुत प्यारी लगती है मुझे इस टाइम पे। तो उसके बाद आते ही मैं अपने बालों को बन बना लेती हूँ, बिकॉज़ इसके बाद जो भी मुझे काम करना है हेक्टिक वाला, तो एटलीस्ट कोई भी डस्ट पार्टिकल्स मेरे हेयर में ना आ जाए, तो मैं बन बना लेती हूँ। एंड जस्ट आफ्टर दैट मैं फ्रेशन अप हो जाती हूँ, बिकॉज मॉर्निंग में उठते ही मैं मेक श्योर करती हूँ कि मैं ब्रश कर लूँ एंड फ्रेशन अप हो जाऊँ, सो दैट कि इसके बाद जो भी मुझे काम करना है वो मैं अच्छी तरीके से कर पाऊँ। एंड इसके बाद मेरा नेक्स्ट स्टेप होता है कि मैं जितनी भी क्लीनिंग करनी होती है मैं उसे मॉर्निंग उठते ही कर लेती हूँ, बिकॉज इस टाइम पे मुझे अपनी बॉडी को थोड़ा सा लाइक वार्म अप देना होता है। सो, मैं अपने पूरे ऊपर वाले फ्लोर का और नीचे वाले फ्लोर का स्वीपिंग कर लेती हूँ। तो अभी मेरी दीदी नहीं है, वैसे तो मेरी दीदी कर देती है बट वो अभी बैंगलोर में चली गई है, तो इसलिए मुझे ये वाला काम खुद ही करना पड़ता है। एंड मैं मेक श्योर करती हूँ कि यार मैं अपने घर को एवरी डे क्लीन करूँ। ठंडी में पोछा स्किप कर देती हूँ बट मेक श्योर करती हूँ कि झाड़ू तो मैं पक्का लगाऊँ। सो एवरी मॉर्निंग मैं वार्म वाटर पीती हूँ एंड यहाँ पे ये मैंने केटल ले लिया था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इजी रहता है, इससे आपका गर्म पानी भी हो जाता है बहुत ही quickly, like within one to two minutes ना ये मेरे पानी को एकदम अच्छे तरीके से गर्म कर देता है। एंड उसके बाद मैं अपने बॉडी को थोड़ा सा लाइक स्ट्रेचिंग करती हूँ, थोड़ा बहुत योगा करती हूँ, जो भी मुझे मन करता है ना मैं एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट्स अपने बॉडी को, अपने माइंड को काम करने के लिए ना मैं मेक श्योर करती हूँ कि मैं अपने बैल्कनी एरिया में आके थोड़े बहुत योगा आसन कर लेती हूँ, ब्रीदिंग वाले एक्सरसाइजेस कर लेती हूँ, बिकॉज विंटर सीज़न में हमारा जो थ्रोट होता है और हमें कोल्ड कफ होने के चांसेस ज़्यादा रहता है, तो मैं गर्म पानी इसी के बीच में इंटेक करती ही रहती हूँ। आफ्टर दैट योगा स्ट्रेचिंग करने के बाद मैं अपने पूरे रूम का, अपने पूरे घर का पोछा वगैरह लगा लेती हूँ। एंड ऊपर वाले फ्लोर पे वुडन फ्लोरिंग है तो इसलिए ना इसमें अच्छे से पोछा लगाना पड़ता है। Now it's time for shower, तो मैंने क्लोथ्स रख लिए हैं एंड मैं क्विकली आ गई हूँ अपने बाथरूम एरिया में। uh, मैं आज अपने बालों को वॉश कर रही हूँ, तो मैं वीक में ना दो बार मेक श्योर करती हूँ कि बालों को वॉश करूँ, बिकॉज विंटर सीज़न में हम लोग अपने बालों को वॉश नहीं करते हैं जिसकी वजह से डैंड्रफ होता है। तो इसलिए मैं मेक श्योर करती हूँ कि विंटर सीज़न में मैं हेयर वॉश को बिल्कुल भी स्किप ना करूँ। एंड यहाँ पे आज मैंने हेयर मास्क भी लगाया था।
आफ्टर दैट मैंने शावर भी ले लिया था and I am using this Dettol soap because इससे ना आपकी जितनी भी बॉडी का डेड स्किन सेल्स होता है सब कुछ ना वॉश अवे हो जाता है। एंड उसके बाद मैं आ गई थी अपने बालकनी एरिया में बिकॉज शावर लेने के बाद ना मेरे लाइक बॉडी को टेम्परेचर को <laughs> नॉर्मल करने के लिए मैं मेक श्योर करती हूँ कि बालकनी एरिया में एटलीस्ट पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही वॉक कर लूँ सो that कि मेरी बॉडी का टेम्परेचर थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए। नाउ इट्स ब्रेकफास्ट टाइम और हेल्दी ब्रेकफास्ट ऑप्शन तो वो होता है ना जो कि रिच इन प्रोटीन हो, कन्वीनियंट हो, हेल्दी हो, as well as super delicious भी हो। सो इसके लिए I have MuscleBlaze Fit Foods dark chocolate protein oats. ये अदर ओट ब्रांड्स की तरह बिल्कुल भी नहीं है जो कि एकदम टेस्टलेस होते हैं और इसमें इनफ अमाउंट प्रोटीन भी नहीं होता। So this MuscleBlaze Fit Foods dark chocolate protein oats give you around 17 grams of protein per serving. ये सुपर कन्वीनियंट है, quick high protein breakfast choice है, स्पेशली जब आप बहुत जल्दी में हो। नॉट ओनली दिस, इसके अंदर एडेड प्रोबायोटिक्स है जो कि गुड गट हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं एंड इसमें डेकेडेंट डार्क चॉकलेट है जो कि इस ओट्स को और ज़्यादा डिलीशियस ब्रेकफास्ट ऑप्शन बनाते हैं while also being super healthy. इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स हैं like raisins, good fats, pumpkin seeds जो कि आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं।
Want to try this product तो इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके विजिट कर सकते हो वेबसाइट पे and click on the Fit Foods and वहाँ से आप प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हो कार्ट में। एंड देन अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हो जो स्क्रीन पे मेंशन हो रहा होगा तो आप एडिशनल डिस्काउंट्स पा सकते हो on MuscleBlaze Fit Food.
So breakfast करने के बाद मैं टेरेस पे आ जाती हूँ कपड़े वपड़े डालने, ड्राई आउट करने के लिए, क्योंकि ब्रेकफास्ट करने के बाद तुरंत ना आपको सिट डाउन नहीं कर लेना चाहिए, आपको थोड़ा बहुत ना एटलीस्ट फोर्टी फिफ्टी स्टेप्स चल लेना चाहिए सो that कि एटलीस्ट आपका जो ब्रेकफास्ट है उसकी वजह से आपको लेजीनेस ना हो या फिर किसी भी काइंड ऑफ फैट इंक्रीज़ ना हो जाए। तो इसलिए मैं हमेशा मेक श्योर करती हूँ ना कि ब्रेकफास्ट के बाद कुछ ऐसे घर के काम होते हैं ना छोटे मोटे, मैं उसे फिनिश ऑफ करने की कोशिश करती हूँ एंड इसी बहाने काम भी हो जाता है और इसी बहाने मुझे फैट टमी की भी कोई दिक्कत भी नहीं होती है। ऑल्सो मैंने आज हेयर वॉश किया था तो मैंने सोच लिया कि क्यों ना थोड़ी देर मैं टेरेस पे अपना बॉडी को भी वार्मनेस प्रोवाइड कर दूँ with the help of sun, because मैंने हमेशा आपको कहा है ना हर वीडियो में कि थोड़ा बहुत विटामिन डी आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, लाइक इससे आपको सन टैनिंग नहीं होगी एंड जो टेन ओ क्लॉक से पहले पहले की जो धूप होती है ना वो आपकी स्किन के लिए बेस्ट होती है, आपको बिल्कुल भी टैनिंग होने के चांसेस नहीं होता है। तो उसके बाद मुझे ना बारह बजे तक ना भूख लगना स्टार्ट हो जाती है, तो मैं सोचती हूँ कि यार खाना तो दो बजे खाना ही है, तो उससे पहले मंचिंग कर ली जाए। एंड इसके लिए मम्मी ने ना बहुत कुछ बना के रखा है, गुड़ के लड्डू, लाई वाला लड्डू एंड देन चिक्की, चिक्की तो मेरी फेवरेट है और मठरी भी। सो ये सब कुछ लेके मैं अपने रूम में आ जाती हूँ एंड एडिटिंग करते हुए या फिर कुछ भी काम करते हुए, नेटफ्लिक्स भी देख रही हूँ या फिर कुछ भी कर रही हूँ ना, मैं ना इस टाइम पे ये कुछ ना कुछ चटर पटर खाती रहती हूँ। इससे क्या होता है ना कि मेरा पेट भी नहीं पूरा एकदम फुल्ली भरता है क्योंकि लंच करना ही है इसके बाद तो, एंड साथ ही साथ मेरी जो छोटे टाइम की भूख लगी रहती है ना वो भी एकदम अच्छे से कंप्लीट हो जाती है। तो मीनवाइल मैं यहाँ पे अपनी वीडियोस भी देख रही थी एंड आई थॉट कि मैंने चलो इसको भी कैप्चर करके आपके साथ शेयर कर दूँ। Well do let me know कि आपको इन सारी चीज़ों में से फेवरेट कौन सा है, बिकॉज़ मुझे तो सब कुछ फेवरेट है एंड मैं इसे एवरीडे खाती ही रहती हूँ। उसके बाद हो गया था एक बज चुके थे and it's around lunch time. तो लंच टाइम में लंच मैं ही बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैं सारी वेजेस ले आई थी क्योंकि आज मैं दाल तड़का बनाने वाली थी एंड एक क्विक से ट्रांजिशन में मैंने सारी सब्जियाँ कट ऑफ कर ली। उसके बाद आज मैं बनाने वाली हूँ मसूर की दाल। मेरे यहाँ डिफरेंट डिफरेंट दाल बनती रहती है बट मेरे भाई ना जल्दी खाता नहीं है, तो इसलिए मैंने इसे वॉश ऑफ वगैरह कर लिया है। मैं आपको ना थोड़ी बहुत रेसिपी भी आज दिखाई देती हूँ। तो मेरी दाल तड़का की रेसिपी मैं दो डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ बनाती हूँ। तो मैंने पहले ऑयल डाल लिया था, फिर थोड़ा जीरा डाला एंड उसके बाद जितनी भी वेजीज़ होती हैं जैसे कि हो गया मिर्ची हो गया, प्याज हो गया, हाँ टमाटर हो गया, देन अदरक लहसुन का पेस्ट, ये ना आपके ना दाल तड़का को और ज़्यादा यम्मी बना देता है। इसे डालने के बाद लास्ट में टोमेटोज़ को डाल दूँगी मैं एंड इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लूँगी। और उसके बाद ना दाल को भी मैं इसके अंदर डाल के थोड़ी देर फ्राई कर लेती हूँ, लाइक वन टू टू मिनट्स। पानी डाल के मैंने कुकर बंद कर दिया था एंड एटलीस्ट चार पाँच सीटी आने देती हूँ। एंड मीन वाइल ये ये शॉर्ट मैं लेना भूल गई थी, मैं मसाले डालना <laughs> भूल गई थी, तो गाइस मैं मसाले डाल रही थी यहाँ पे। उसके बाद ना जब मैं कुकर रख देती हूँ गैस पे, मैं वहाँ की क्लीनिंग भी कर लेती हूँ साथ ही साथ, ताकि सारा काम भी हो जाए और क्लीनिंग भी एक साथ ही साथ होते रहे। फिर मैं आज बनाने वाली थी बासमती राइस, क्योंकि बहुत मन कर रहा था बासमती राइस खाने का, इसका अलग ही टेस्ट होता है ना। तो मैंने सोचा दाल तड़का बना रही हूँ तो बासमती राइस खा ही लेती हूँ। तो यार देखो मेरे घर में ना दोपहर में दाल चावल बनना मैंडेटरी है, बिकॉज़ ये एक ऐसा काम है जो uh, हम लोग हमेशा फॉलो अप करते हैं, क्योंकि दिन में एक बार तो आप दाल चावल खाओ खाओ। और हम सब पूरी फैमिली एक साथ बैठ के खा रहे थे, तो इसलिए मैंने ज़्यादा शूट नहीं कर पाई। बट ये रही मेरी दाल तड़का, ये रहा मेरा राइस, थोड़ी सी सब। सो, रात के नौ बज चुके हैं and it's dinner time. And आज डिनर में मम्मी ने बनाया है छोले भटूरे, जो कि छोले मम्मी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाती है। वेल, आप लोग सोच रहे होंगे कि यार भटूरे की जगह ये पूरियाँ क्यों है, बिकॉज हम लोग ना मैदा अवॉइड करते हैं जितना हो सके, तो इसलिए हम लोग ना आटे की पूरियाँ ही बना लेते हैं। एंड ऑल्सो मम्मी ने ना छोले ना बहुत ही कम और ऑयल डाल के यूज़ करते, मसाला डाल के बनाती हैं, जो बहुत ही ज़्यादा सुपर डिलीशियस होता है। सो आई ऑल्सो सजेस्ट कि ना अगर आपके घर में कुछ ऐसा बन भी रहा है खाना, तो मेक श्योर कीजिए कि आप थोड़ा सा ऑयल और मसाले कम डालिए, उसकी वजह से भी आपकी ना जो सब्ज़ी है और ज़्यादा टेस्टी भी हो सकती है एज वेल एज हेल्दी भी हो सकती है। सो, हम लोग का जो लंच होता है और डिनर होता है ना, तो हम पूरी फैमिली एक साथ बैठ के ही खाते हैं। एंड यही तो एक टाइम होता है ना कि यार जब आप सब लोग गेट टुगेदर करो एंड अपने फैमिली टॉपिक्स में या फिर पर्सनल बातें या फिर अपनी हर एक छोटी मोटी चीज़ें शेयर करो खाते खाते। सो, मैं यही चीज़ आप लोग के साथ भी हमेशा कहती हूँ कि आप लोग खाने को इंजॉय कीजिए। आप ना खाते टाइम हमेशा फ़ोन पे मत लगे रहिए। हाँ हाँ आई नो अभी मैंने फ़ोन इसलिए ले रखा है क्योंकि मुझे शूट करना था। वेल, मैंने डिनर फिनिश कर लिया था एंड मैं डायरेक्टली किचन में आ गई थी।
वॉश बेसिन एरिया साइड मैं सारे यूटेंसिल्स लाइक रात का सारे यूटेंसिल्स मैं ही वॉश करती हूँ। इनफैक्ट दिन के भी सारे बर्तन मैं ही धोती हूँ। तो दिन वाला तो मैंने शूट नहीं किया था, बट रात वाला मैंने सोचा चलो शूट करके आपको दिखाई देती हूँ। ये एक बहुत ही अच्छी हैबिट है। एक्चुअली ना आपको not only cooking but as well as ना क्लीनिंग करना भी आना चाहिए, बिकॉज इट्स रियली इंपॉर्टेंट. अगर आप अकेले हो घर में तो एटलीस्ट आपको हर चीज़ आनी तो चाहिए ना कि आप एटलीस्ट खुद से सब कुछ कर पाओ। तो मैं ना हमेशा रात में ही सारे यूटेंसिल्स वॉश ऑफ करके सो जाती हूँ, सो दैट कि मम्मी अगर अर्ली मॉर्निंग उठे भी तो उनको एटलीस्ट पूरा किचन क्लीन मिले। सो, यहाँ पर मैं सारे एरिया को, किचन स्लैब को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। जो भी एक्स्ट्रा यूटेंसिल्स हैं उन्हें अच्छे से उनकी जगह रख के उन्हें वॉश ऑफ कर दे रही हूँ। एंड uh, उसके बाद ना यहाँ पर जैसे ऑयल वगैरह छूट जाता है ना, तो मुझे किसी ने सजेस्ट किया था कि आप गर्म ऑयल यूज़ कीजिए, उसकी वजह से आपका सारा ना किचन एकदम चमक जाएगा। And here's the final look of my kitchen area. So मैंने किचन को अच्छे से क्लीन कर दिया था एंड मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपके साथ ये क्लीन किचन का ग्लिम्स भी शेयर करूँ, बिकॉज uh, मेरे को ना हमेशा लाइक चीज़ें ना एकदम सेटल डाउन करके रखना पसंद है, तो इसलिए मैं भी आपको हमेशा यही कहती हूँ कि आप भी सेटल डाउन करो। So thank you so much guys for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो do like, share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching.